नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब and very very good morning friends. तो सबसे पहले आप बताओ कि आप सब कैसे हो। आशा करती हूँ कि सब बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा जो छोटा सा परिवार तैयार हुआ है वो बहुत ही अच्छा होगा और बहुत ही खुश होगा और पूरी पॉजिटिविटी के साथ होगा। तो सबसे पहले छोटों को बहुत ढेर सारा प्यार और बड़ों को नमस्ते। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हो रहा है सुबह पाँच बजे का टाइम। वैसे मैं पाँच साढ़े पाँच के बीच ही उठती हूँ, लेकिन आज मैं बताऊँ तो मैं पाँच बजे उठ गई हूँ, क्योंकि आप मुझे देख सकते हो मैं इस समय किचन में हूँ। सबसे पहले उठ के भगवान के दर्शन ही करती हूँ, जो कि मैं बेड पे भी अपने हाथों को देखती हूँ। किसी दिन मैं शूट करके ज़रूर दिखाऊँगी और बहुत कुछ करती हूँ, लेकिन आज मैंने शूट नहीं किया है वो सब, क्योंकि सब अंदर सोए हुए थे। तो मैंने आके पहले भगवान जी का दर्शन किया और उसके बाद मैं सीधे आई हूँ किचन में। और थोड़ा सा मैंने ना कपड़े से किचन को झाड़ लिया है, जो कि अपने में भी लगता है ना कि हाँ हमने पहले सफाई कर ली है, उसके बाद हम कुछ काम कर रहे हैं। तो उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पे रात में मैंने चने भिगो के रखे थे सुबह के लिए, क्योंकि विराट की फरमाइश थी तो मैंने भिगो के रखे थे धो के। और उसके बाद अब मैं इसको चढ़ा दे रही हूँ उबलने के लिए। तो इसके मुझे ना चने जो हैं तो विराट के लिए आज स्कूल के लिए भी कलहार के देने हैं और फिर मुझे चने की ही सब्ज़ी बनानी है। तो इधर मैंने रख दिए चने उबलने के लिए और तब तक मैंने लगाना स्टार्ट कर दिया है झाड़ू, क्योंकि समय देखिए उतना ही होता है जितना कि भगवान ने बनाया है और उसी पूरा दिन में हमें अपने काम को निपटाना भी होता है। और चाहे तो हम उसको धीमे धीमे करके कर लें या हम एक रूटीन से कर लें। तो मैं रूटीन से ही अपने कामों को करती हूँ, जिससे कि मुझे भी थोड़ा सा समय खुद के लिए भी मिल जाए और अगर मुझे कहीं जाना है या कुछ अलग से करना है तो उसके लिए मुझे थोड़ा सा समय मिल जाए। तो इसलिए मैं एक भी मिनट ना बर्बाद नहीं करती हूँ अपने इधर उधर बैठने उठने में। और मैं पहले सबसे पहले मैं यहाँ पे झाड़ू लगा ले रही हूँ। तो इस तरह से क्या है ना कि मेरा एक साथ दो दो काम होता रहेगा। तो देखिए मैंने झाड़ू वगैरह पूरी लगा ली और उसके बाद मैं आ गई किचन में, क्योंकि विराट चला जाता है स्कूल पौने सात बजे। तो यहाँ पे मैं छोंक रही हूँ चने। तो सिंपल सा मैंने तेल में हरा मिर्चा प्याज डाल के कलहारा, उसके बाद मैंने डाल दिए इसमें चने और इसमें अब मैं डाल लूँगी नमक। और जब इसको अच्छे से कलहार लूँगी गल जाएगा। वैसे गला तो ये है ही, थोड़ा सा मतलब इसका टेस्ट जो है ना अच्छा वाला हो जाएगा। तो मतलब कि कहने का मतलब कि तेल इसको अच्छे से ऑब्जर्व कर लेगा ना तो इसका स्वाद अच्छा लग जाता है। तो उसके बाद मैंने ना इसमें ऊपर से डाले थे थोड़ा सा गरम मसाला। तो यहाँ पे मैंने विराट को खाने के लिए दे दिया और उसके बाद मैंने उसका टिफ़िन भी पैक कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने पानी लिया है थोड़ा सा और मैं दोनों दरवाजे पे अपने बाहर ना थोड़ा सा छिड़काव कर लेती हूँ। और इधर बीच में आपने देखा ही होगा कि एक लोहे का गेट लगा हुआ है, तो मैं वहाँ पे भी कर लेती हूँ, क्योंकि कहते हैं ना थोड़ा सा मेंटलिटी की वो होती है ना, जैसा जिसने अपना बना लिया दिमाग में। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे मेरे ऊपर तीन मेन दरवाजे हैं तो मैं तीनों पे पानी छिड़क देती हूँ। और उसके बाद देखिए मैं यहाँ पे जो है तो अभी मुझे बनानी है सब्जी। तो अभी फ़िलहाल मैं बनाऊँगी तो नहीं, लेकिन यहाँ पे मैं तैयारी करने लगी हूँ अपनी सब्ज़ी की।
तो चने तो मेरे उबल चुके हैं तो मैंने सोचा लाओ यहाँ पे फटाफट से आलू भी काट लेती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं आलू काट रही हूँ और ये मैं तैयारी कर के रख रही हूँ इसलिए क्योंकि फिर अभी मैं नहाऊंगी तो फिर आके ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट से खाना बन जाता है। तो इधर मैंने कर ली अपनी खाने की तैयारी और फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पे अब पोछा लगाने। तो फटाफट से मैं पूरे घर में लगा लेती हूँ पोछा। तो पोछा मैं इसी टाइम पे लगाती हूँ इसलिए क्योंकि बच्चे स्कूल जा चुके हैं तो उसके बाद ही पोछा लगाती हूँ इस वजह से क्योंकि बच्चे ना शूज़ पहन के फिर पूरे घर में घूमते रहते हैं। तो ये लगता है ना अपने में कि मतलब शूज़ पहन के घूम रहे हैं तो घर गंदा हो रहा है, तो वो होता भी है। तो फिर मैंने इसीलिए थोड़ा लेट ही लगाती हूँ पोछा। और देखिए यहाँ पे मैंने पोछा लगाने के बाद सीधे मैं चली गई नहाने और नहा के अब आ गई हूँ और जा रही हूँ छत पे फैलाने के लिए कपड़े, क्योंकि नीचे तो बहुत ढेर सारा कपड़ा फैला पड़ा है, जगह नहीं थी बिल्कुल भी। और अभी धूप भी आ गई है तो मैंने सोचा कि ला ऊपर ही डाल देते हैं। तो बस यहाँ पे मैं फैलाऊंगी कपड़े और कपड़े फैलाने के बहाने से ना थोड़ी सी धूप भी लग जाएगी, क्योंकि मैं ज़्यादातर छत पे नहीं आ पाती हूँ क्योंकि इतना सारा काम रहता है ना, तो एक काम ख़त्म करती हूँ तो दूसरा स्टार्ट हो जाता है। तो बस देखिए मैं आ गई हूँ नीचे और यहाँ पे आने के बाद मैंने सबसे पहले करी है पूजा। पूजा करने के बाद ही मैं किचन में आई हूँ और यहाँ पे मैंने मसाला पीस लिया। तो वही सिंपल सा मसाला, प्याज, हल्दी, धनिया, मिर्चा, टमाटर वाला मसाला जो आप लोग के घर में भी डेली बनता है, तो बस उसको मैंने पीस लिया और यहाँ मैंने रख दिया है तेल गर्म होने के लिए। तो देखिए यहाँ पे मेरा तेल हो गया है तो मैंने यहाँ पे पूरा मसाला डाल दिया और इसको मैं थोड़ा सा अच्छे से भून लूँगी, क्योंकि जो चने की सब्ज़ी होती है ना तो उसमें मसाला अगर हल्का सा भी मतलब भुंजा हुआ ना लगे तो सब्ज़ी का टेस्ट भी ना अच्छा नहीं लगता है। तो मैं क्या करती हूँ कि पहले मसाला तो भूनती हूँ, उसके बाद जब इसमें मैं चने डालती हूँ ना तो उसको भी मैं काफ़ी देर तक भूंज लेती हूँ, क्योंकि फिर चने में पंछिट्टापना नहीं लगता है। यहाँ देखिए मैंने थोड़े से चने जो है ना तो अलग कर लिए हैं और उसको मैं कटोरी की हेल्प से, आपके पास कटोरी नहीं है तो आप गिलास से भी कर सकते हो, अच्छी तरह से मैंने इसको यहाँ पे पीस लिया है कुछ इस तरह से करके। तो अब इसको ना मैं मसाले, अभी जैसे मसाला के भूंज रहा है तो इसमें ही डाल दूँगी और ये मेरा मसाले के साथ और भी अच्छा भुंज जाएगा ना तो फिर टेस्ट बहुत अच्छा आता है और जो उसका सूप बनता है ना वो बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा बनता है, तो खाने में बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आपने कभी नहीं बनाया तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फिर मुझे कमेंट बताइएगा। अगर आप यहाँ पे ना प्याज और लहसुन नहीं खाते हो तो अगर इस तरह से बनाओगे तो भी आपका जो सूप होगा, रसा होगा, बहुत ही ज़्यादा मतलब गाढ़ा बनेगा, जो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो बस देखिए यहाँ पे मैंने सब कुछ डाल के अच्छे से भून भाज के यहाँ पे मैंने लगा दिया है ढक्कन। तब तक मेरा अब यहाँ पे बनेगी सब्ज़ी।
तो फिर यहाँ पे मैंने सब्ज़ी छौंक दी, उसके बाद मैं कुछ देर इधर उधर बैठी और जब तक फिर ये भी उठ चुके थे तो ये भी अपना फ्रेश होके नहा धो चुके हैं बढ़िया से। और तो फिर मैं इनको देने जा रही हूँ यहाँ पे नाश्ता। तो नाश्ते में आज ये खाएँगे चने, तो यहाँ पे मैं इनके लिए बना रही हूँ कॉफ़ी, क्योंकि चने खाएँगे ना तो फिर बिना कॉफ़ी के तो ये खाएँगे ही नहीं, क्योंकि खाना भी वो खाते हैं तो कॉफ़ी के साथ ही। तो बस यहाँ पे रख दिया है मैंने फटाफट से बनने के लिए कॉफ़ी। और देखिए यहाँ पे मेरी जो कॉफ़ी है ना वो बन गई है और मैंने यहाँ पे रख दिया है चना गर्म होने के लिए, क्योंकि सुबह मैंने बनाया था, आपको तो पता ही है, पाँच के लगभग चढ़ाया था, साढ़े पाँच तक बना था और इस समय टाइम हो चुका है साढ़े आठ नौ का। तो फिर ठंडा हो गया था तो मैंने यहाँ पे अच्छे से गर्मा दिया है और फिर जाके मैंने इनको दिया। और यहाँ पे मैं काट रही हूँ धनिया, क्योंकि मेरी सब्ज़ी भी यहाँ पे बन चुकी है, तो ऊपर से मुझे इसका करना है इसमें सब्जी में धनिया का छिड़काव। <laughs> और यहाँ पे थोड़ा सा भी मुझे डालना है इसमें गरम मसाला। तो अभी मैंने, आपने देखा ही होगा कि नया नया इसमें रखा है ना, तो पहचान में नहीं आता है। मैं सोच रही थी इसमें एक छोटा छोटा सा स्लिप जैसा लिख के लगा दूँ तो मुझे ना ऊपर से ही पता चल जाएगा, क्योंकि काफ़ी मसाले ना एक जैसे हैं तो समझ में नहीं आ रहा था। अब किसी दिन टाइम निकाल के मैं ये भी काम कर लूँगी, तो वो भी मैं आपको ज़रूर दिखा दूँगी कि मैंने किस तरह से इसमें छोटी छोटी सी चिट लगाई है। तो उससे क्या होगा ना कि मेरा ही काम आसान हो जाएगा। तो चलिए, मैं बातें वैसे भी बहुत करती हूँ। तो यहाँ पे सब्ज़ी का काम हो गया ख़त्म। तो अब मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ रोटी, क्योंकि अब ये जाएंगे अपने ऑफिस। तो इन आज ये खाना खा के तो नहीं जा रहे हैं, लेकिन मैं ना इनका टिफ़िन लगा दूँगी, क्योंकि अभी इन्होंने चना खा लिया तो पेट कह रहे हैं काफ़ी भर गया है तो नहीं खा रहे। तो फिर मैंने कहा चलो इस अपने बच्चे स्कूल लेके गए हैं तो आप अपने ऑफिस लेकर के जाओ। तो बस उसी की तैयारी में लगी हूँ यहाँ पे, फटाफट से सेक रही हूँ रोटी। और बस इसी के साथ ना यहाँ पे मैं करती हूँ अपने व्लॉग को एंड, क्योंकि व्लॉग ना बहुत ही ज़्यादा लंबा होता जा रहा है, तो प्लीज़ इसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। और अगर आपको पसंद आता तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching. Mata Rani आपकी सभी इच्छाओं को पूरा करे।